Assalamu alaikum. I hope you all are doing great. This is me Abis Zaidi. Uh, in this video we are going to see कि हमारे पास जो Helium 10 टूल होता है सो उसको Amazon में हम किस तरह इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ये tutorial मोस्टली beginners के लिए रहने वाला है, जिसमें आपको नहीं पता कि Helium 10 क्या होता है, उसको किस तरह इस्तेमाल किया जा रहा होता है, वो आपकी Amazon के अंदर कहाँ कहाँ हेल्प कर सकता है, right. So in this video हम इन सारी चीज़ों को कवर करेंगे, जैसे कि हमारे पास कोई प्रोडक्ट को फाइंड आउट करना है जिसमें वायबल प्रोडक्ट, प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट को किस तरह फाइंड आउट किया जाता है एज अ biginner लेवल के ऊपर, अपने keywords को फाइंड आउट करना है, राइट keywords, चाहे आप वो कंटेंट में यूटिलाइज कर रहे हो, चाहे पीपीसी में यूटिलाइज कर रहे हो, देन आप अपने कंपेटिटर को किस तरह फाइंड आउट करते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो कि Helium 10 टूल के थ्रू की जा सकती हैं, वो सारी चीज़ें और कुछ मेजर चीज़ों को आज की इस क्विक वीडियो में कवर कर रहे होंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर दें, अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर और लाइक कर दिएगा। अगर Helium 10 को परचेज करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें आपको कुछ परसेंटेज जो है वो ऑफ मिल जाएगी, उसके थ्रू भी आप Helium 10 को परचेज कर सकते हैं।
हम आ गए अपनी स्क्रीन की स्क्रीन के ऊपर, जहाँ पे आपको Helium 10 लॉगिन हुआ हुआ मिल रहा है। आपने क्या करना है, आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक है उसके थ्रू आपने Helium 10 को परचेज़ कर लेना है, ठीक है। उसके बाद जो है वो आप जब लॉगिन कर लेंगे तो आपके पास इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आने लग जाएगा, right. This is the interface जो कि Helium 10 का है। अब आप यहाँ पे देखेंगे हम क्विकली जो है कुछ चीज़ों को ओवरव्यू करेंगे जो कि एज अ biginner लेवल पे होगा कि आपके जो सारे इंसाइट वगैरह होंगी, सारी सेल्स और सारा डेटा वो आपको यहाँ पर Helium 10 टूल पे नज़र आना शुरू हो जाएगा, लाइक दिस। यहाँ पे देखें जैसे डेमो ये डेटा नज़र आ रहा है, इन्वेंट्री और कीवर्ड रैंक और बाकी सारी चीज़ें। अच्छा, उसके बाद हम आ जाते हैं जो इंपॉर्टेंट हमारी चीज़ें उनको डिस्कस करेंगे। There are many sub tool in the Helium 10 जो कि आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे कुछ जो बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली इस्तेमाल होने वाली चीज़ें उनको डिस्कस करेंगे। जैसे कि हम एक ब्लैक बॉक्स को ओपन कर लेते हैं, राइट, नेक्स्ट स्टेप में इसको ओपन कर लेते हैं। उसके अलावा हम सेरिब्रो को ओपन कर लेते हैं, उसके अलावा हम मैग्नेट को ओपन कर लेते हैं। In this video let's see कि ये तीन जो सब टूल हैं Helium 10 के, इनको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, इनमें से किसका ज़्यादा काम, ज़्यादातर जो है वो हम इनसे क्या-क्या फ़ायदा उठा सकते हैं। और यही वो तीन टूल हैं मोस्टली जो फ्रिक्वेंटली यूज़ भी हो रहे होते हैं। लेट्स सी कि हम जो है फर्स्ट वन वाले के ऊपर आ जाते हैं। ये हमसे आई थिंक कह रहा है कि your address is missing, please update. ये मुझसे एड्रेस अपडेट करने का बोल रहा है। मे बी लेट्स सी कि हम जो है इसको बाद में अगर देख सकें। एनीवेज हम इसको, आप इसको इग्नोर करें, आपके पास नहीं आ रहा होगा। ये मेरा एड्रेस मिसिंग है तो इस वजह से मुझे कह रहा है। अच्छा, उसके बाद हम यहाँ पे अभी किस में आए हुए हैं, हम ब्लैक बॉक्स के अंदर आए हुए हैं। You can see here there are many function here, there are many option here जहाँ जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी चाहे कीवर्ड research हो, product research हो। अच्छा, हम ब्लैक बॉक्स जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं प्रोडक्ट को फाइंड करने के लिए, ठीक है। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे देखें there are many filter here जो कि आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं। देखें product sub category and sub category, right. अब आपके माइंड में एक कैटेगरी है कि भाई मुझे जो है वो आ, आपको इस कैटेगरी के अंदर फॉर एग्जांपल आपको यूज़ करना है बेबी प्रोडक्ट्स के अंदर और ब्यूटी एंड पर्सनल केयर के अंदर दो कैटेगरीज हमने ऐड करी, आप जितनी करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। इन प्रोडक्ट कैटेगरीज के अंदर मुझे प्रोडक्ट अपना लॉन्च करना जो है अपना फाइंड आउट करना, राइट। उसके बाद ये कह रहा है competitors, इसका मतलब ये होता है कि उस प्रोडक्ट के कितने कंपेटिटर हैं, मतलब उस प्रोडक्ट को और कितने लोग हैं जो बेच रहे हैं amazon के ऊपर, ठीक है। सो यहाँ पर हम मिनिमम मैक्सिमम का फिल्टर लगा सकते हैं। हम कहते हैं कि भाई मिनिमम उसके होने चाहिए। अच्छा, हम ज़्यादा बहुत ज़्यादा इसलिए नहीं लेंगे, जितने ज़्यादा होंगे उनको उतना ही ज़्यादा आपको कम्पीट करना मुश्किल होगा। हम कहते हैं कि भाई जो हमारे मिनिमम हो ना वो दो, जो हमारे मिनिमम हो वो तो वन हो और जो मैक्सिमम हो वो दो, दो हज़ार हो, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास सेल आ जाती है, जो आपकी सेल प्राइस रखना चाहते हैं, आप कहते हैं कि भाई आपकी मिनिमम सेल प्राइस होनी चाहिए फॉर एग्जांपल ट्वेंटी नाइन डॉलर और मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा हो थर्टी नाइन डॉलर, ठीक है, थर्टी नाइन पॉइंट नाइन है फॉर एग्जांपल। ये मैं रैंडम डेटा ऐड कर रहा हूँ, यहाँ पर आप अपना डेटा ऐड करेंगे जिस क्राइटेरिया के थ्रू आप अपने प्रोडक्ट को फाइनल फाइंड आउट करना चाहते हैं, राइट। रिव्यू काउंट कितने होने चाहिए उन प्रोडक्ट्स के ऊपर, तो उस प्रोडक्ट के ऊपर रिव्यू काउंट फॉर एग्जांपल हम देखते हैं कि भाई मैक्सिमम जो रिव्यू काउंट हो वो हमें दिखाओ कि भाई पाँच सौ से कम वाली, पाँच सौ या पाँच सौ से कम वाले प्रोडक्ट, ठीक है। एग्जैक्ट ब्रांड सर्च, बाकी इन चीज़ों को, कुछ चीज़ों को हम जो है वो इग्नोर करेंगे और थोड़ा ब्रॉड रखेंगे ताकि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स आएँ, फिर हम उन्हें बाद में यूटिलाइज़ करेंगे। अच्छा, उसके बाद कह रहा है कि भाई रिव्यू रेटिंग कितनी होनी चाहिए, हम कहते हैं कि रिव्यू रेटिंग कम से कम फोर हो, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि मंथली रेवेन्यू कितना, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फिल्टर है वो मैं आपको बता रहा हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट फिल्टर्स को अंदर ये मंथली रेवेन्यू और रेटिंग और बाकी ये सारी चीज़ें आ रही होती हैं। अच्छा, रेवेन्यू कितना होना चाहिए, हम कहते हैं कि भाई हमारा दस हज़ार तो मिनिमम मिनिमम हो, हमने यहाँ पे अगेन मैक्सिमम में इसको ऐड कर दिया, हम इसको यहाँ से रिमूव कर देंगे, ठीक है, मिनिमम में ऐड कर, ज़्यादा जितना ज़्यादा हो उतना ही अच्छा, ठीक है। बी एस आर क्या होना चाहिए उन प्रोडक्ट्स का, तो हम कहते हैं मैक्सिमम बी एस आर हो उस प्रोडक्ट का, फॉर एग्जांपल एक हज़ार कह लेते हैं। अच्छा, B S R best seller rank होता है। अच्छा, जितना कम ये होता है उतना ही ज़्यादा आपका प्रोडक्ट जो है वो अच्छा बिक रहा होता है मार्केट में, इसका ये amazon के ऊपर सिनेरियो रहता है। अच्छा, कोई ब्रांड कोई एक्सक्लूड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं, सही है। सेलर एक्सक्लूड करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। अच्छा, शिपिंग साइज़ के अंदर जो इंपॉर्टेंट है वही देखना है, small standard and large standard. अगर ज़्यादा बड़ा प्रोडक्ट होगा तो फिर उसके बाकी सारी चीज़ें काफ़ी नुकसानात भी होते हैं। सो हम अभी जो है एक जनरल क्राइटेरिया देख रहे हैं, ठीक है। मंथली सेल, मंथली यूनिट आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। हमने रेवेन्यू का फिल्टर डाल दिया है, वैसे आप ये भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। अच्छा, वेट कितना हो, मैक्सिमम जो है फोर एल बी हो, ठीक है। उसके अलावा फुलफिलमेंट आप सेलेक्ट कर सकते हैं, इमेजेस, बाकी सारी चीज़ें का, का, अपना कोई कीवर्ड, टाइटल keywords ऐड करना चाहते हैं, मतलब कि ये प्रोडक्ट स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स जिन keywords, ये जिन की ये कीवर्ड जो है जिन टाइटल्स के अंदर मौजूद हों, इसका मतलब ये हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, कोई कीवर्ड एक्सक्लूड करना चाहते हैं टाइटल से, मतलब ऐसे प्रोडक्ट नहीं दिखाना जो हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं कीवर्ड, उस वो टाइटल में अवेलेबल नहीं होने चाहिए प्रोडक्ट के, तो इसका मतलब ये। अच्छा, लिस्टिंग एज जो है वो हम कहते हैं कि मिनिमम तो भाई सिक्स मंथ तो हो, राइट। उसके बाद आप सर्च पे क्लिक करेंगे, ये हमने एक रैंडम फिल्टर ऐड किए हैं, आप अपने क्राइटेरिया के हिसाब से इस पर फ़िल्टर लगा सकते हैं, ठीक है। ये कोई फिक्स फ़िल्टर नहीं है। अच्छा, ये हमें कह रहा है भाई आपके फ़िल्टर के मुताबिक हमने एक ही प्रोडक्ट निकाली है, उसकी वजह एक तो ये भी हो सकती है, हम वापसी एडिट फ़िल्टर में आते हैं, हमारा बी एस आर जो है वो बहुत ज़्यादा हमने कम किया हुआ था, पचास हज़ार करते हैं, ठीक है। अब अप्लाई फ़िल्टर करके देखते हैं, राइट। अच्छा, अब देखें इसने मुझे दो सौ प्रोडक्ट्स निकाल के दे दिए हैं जो कि आपके फ़िल्टर को मीट कर रहे थे, ठीक है, amazon के ऊपर। अब हमें याद क्या देखना है, इसमें आपको सारी डिटेल्स भी मिल रही होती हैं कि भाई कैटेगरी का बी एस आर क्या है, प्राइस क्या है, मंथली सेल क्या है, रेवेन्यू क्या है, रिव्यूज़ क्या है, ठीक है। जो जो फिल्टर हमने ऐड किए थे वो सारे फिल्टर उसने ऐड कर हमें शो करवा दिए जो मीट कर रहे थे इन प्रोडक्ट्स को। अच्छा, उसके बाद हमने क्या करना होता है, हमने ये देखना होता है कि भाई जो प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल आपको समझ आ रही है, हम क्विक देखते हैं कोई प्रोडक्ट हमें जो आ, सही लग रही हो, फिर हम उसके ऊपर मैग्नेट और सेरेब्रो को भी आ, जो कैसे यूज़ कर सकते हैं उनका यूजेज भी देखेंगे, ठीक है। हम आते हैं फॉर एग्जांपल हम सेकंड पेज पे आ जाते हैं और let's see कि हमें कोई मिलता है कि यहाँ पे, सो यहाँ पे आप देखें एक प्रोडक्ट हमें मिल रहा है, ब्यूटी की कैटेगरीज के मोस्टली प्रोडक्ट नज़र आ रहे हैं, ठीक है। अब हम कहते हैं कि भाई ये प्रोडक्ट को हमने क्या amazon के ऊपर ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखें आप, ये ये है कि हेयर ड्रायर ब्रश, ठीक है, रोटेटिंग हेयर ड्रायर ब्रश। अच्छा, अभी ये इस प्रोडक्ट को आप क्या कर रहे होंगे, इस प्रोडक्ट को आप जो है वो इसका मेन कीवर्ड फाइंड आउट कर रहे होंगे। उसके बाद amazon के सर्च बार में आके सर्च करेंगे, मोस्टली आपको फिर रेलेवेंट सारे रिजल्ट मिल जाएंगे। देन आप एनालाइज करेंगे कि प्रोडक्ट के अंदर क्या डिमांड है और क्या इसकी कंपटीशन है, हमें इस प्रोडक्ट के साथ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। अच्छा, for example I am assuming के चूँकि tutorial beginners हम मैग्नेट को इसका इस्तेमाल करते हैं, मैग्नेट के टूल का जो हमारा Helium 10 का सब टूल है मैग्नेट, उसको इस्तेमाल करते हुए अपना मेन कीवर्ड भी फाइंड आउट करते हैं। जैसे कि हमारे पास एक ये प्रोडक्ट आ गया, अब हम क्या करते हैं कि हम यहाँ पे देखें कि ये ब्रांड का नेम था, हमने इसको छोड़ दिया, यहाँ से आगे से कीवर्ड उठा लिया। प्रॉब्ली ये कि ये मेन कीवर्ड ही होगा, लेकिन हम फिर भी Helium 10 पे चलते हैं और चल के यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे आ गया मैं, यहाँ से आपने मार्केट प्लेस सेलेक्ट कर लेनी है जिसमें मार्केट प्लेस में आप फाइंड आउट कर रहे हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे आप पेस्ट करेंगे जो आपका कीवर्ड है, उसके बाद गेट कीवर्ड के ऊपर सर्च करेंगे, ठीक है। तो आपको ये उससे रेलेवेंट जो है वो क्या करेगा, ये रेलेवेंट आपको कीवर्ड दे देगा जो इस कीवर्ड से मिलते जुलते होंगे और सारे सर्च वॉल्यूम और बाकी सारी चीज़ें दे देगा। तो आप जो है वो मोस्टली जो मेन keywords का सर्च वॉल्यूम होता है वो ज़्यादा होता है और उसकी रेलेवेंसी ज़्यादा होती है। सम केसेस में आपका सर्च वॉल्यूम कम भी हो सकता है। आपने हमेशा रेलेवेंसी के बिहाफ के ऊपर अपने मेन कीवर्ड को सेलेक्ट करना है। सो, अभी यहाँ पर हम देख लेते हैं रेलेवेंसी में फॉर एग्जांपल एग्जांपल मैं इस तरह से देना चाहूँगा आपको, जैसे कि एक कीवर्ड आपने सर्च किया, सर्च करने के बाद आपके पास चालीस रिजल्ट एक पेज पे आने लगे, तो उस चालीस रिजल्ट में से पैंतीस, थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन, थर्टी फोर इस तरह के जो रिजल्ट हों वो जो है वो आपके प्रोडक्ट से रेलेवेंट होने चाहिए, ठीक है। सम जो है वो सम केसेस में कुछ प्रोडक्ट जो है वो थोड़े चेंज डिज़ाइन के हवाले से भी हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली जो सेम होने चाहिए। तो इसका मतलब यही होगा कि आपके पास जो आपने कीवर्ड फाइंड आउट करा है वो रेलिवेंट ही आपके प्रोडक्ट का मेन कीवर्ड है, इसलिए आपकी उस प्रोडक्ट की जो है वो ज़्यादा रेलिवेंट प्रोडक्ट शो हो रही हैं, रेलिवेंसी ज़्यादा है। सो, अभी यहाँ पर हम हमने कीवर्ड सर्च किया, ये हमें बता रहा है कि इस कीवर्ड का जो सर्च वॉल्यूम है वो ऑलमोस्ट 4761 है। उसके बाद इसका I Q score बता रहा है और सी पी आर बता रहा है। अभी हम ज़्यादा चीज़ें डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हम इस, इस चीज़ को माइंड में रखते हुए चल रहे हैं कि ये एज अ beginners के लिए हमें थोड़ा सा डिस्कस करना है कि ये Helium 10 को हम amazon के लिए किस तरह इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे देखें कि आपके पास जो है वो सारे keywords फ्रेजेस आ जाते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हाई टू लो सर्च कर लेंगे कि सर्च वॉल्यूम के थ्रू आपके पास क्या हाई keywords आ जाते हैं। अच्छा, उसके बाद देखें हमारा कीवर्ड था रोटेटिंग हेयर ड्रायर ब्रश, ठीक है। यहाँ पे आपको उसने relevant hair brush, hair dryer, ये सारे कीवर्ड देने हैं, आगे सर्च वॉल्यूम दे रहा है। तो उसके बाद हम देखेंगे कि हमारे पास जो है वो हमारा कौन सा जो है वो रेलेवेंट है। तो now let's see, यहाँ पे हमें दे रहा है कि हेयर ड्रायर ब्रश, लेकिन हमारा रोटेटिंग हेयर ड्रायर ब्रश है मे बी। सो हम इसको चेक कर रहे होंगे। हेयर ड्रायर ब्रश जैसे कि यहाँ पर आ रहा है, ये भी इससे रेलेवेंट है, but I am not sure कि इसको भी सर्च करके एक बार देख लेते हैं। अगर रेलेवेंसी ज़्यादा होगी तो फिर हमारा वो मेन कीवर्ड हो सकता है। ये प्रोडक्ट जैसे रोटेट, बालों को रोटेट करने वाला हेयर ड्रायर ब्रश है। सो यहाँ पर आप देख रहे होंगे आपसे प्रोडक्ट से जो रेलेवेंट हो वो आपको कीवर्ड मिल जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे देखें ऑलमोस्ट सिमिलर जो है वो आ, आपके keywords पे रिजल्ट आने लगे, ठीक है। सो लेट्स एज्यूम कि ये हमारा मेन कीवर्ड है। इस तरह से आप अपने मैग्नेट से मेन कीवर्ड फाइंड आउट कर सकते हैं। इसके अलावा मैग्नेट से आप अपने keywords इस कीवर्ड फाइंड आउट कर सकते हैं जो अपने कंटेंट और पीपीसी के अंदर इस्तेमाल कर रहे होंगे। कुछ यहाँ पे फिल्टर्स मिल जाते हैं जो कि आप ऐड कर सकते हैं और उसके बाद नैरो कर सकते हैं अपनी सर्चेस को, क्योंकि यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट, अ, मोर देन 2000, अ, रिजल्ट मिले, आप इसको नैरो भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास सेरेब्रो है, जो सेरेब्रो किस बेसिकली किस इस्तेमाल में आता है कि अगर आपके कोई competitors हैं, ठीक है, उनके आप, अ, keywords फाइंड आउट करना चाहते हैं कि वो किन keywords के ऊपर, हेयर यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं, ये एस एन को कॉपी करते हैं, आइडेंटिफिकेशन नंबर, राइट, जो हर एक प्रोडक्ट का यूनिक नंबर होता है Amazon असाइन करता है। अब हम सेरेब्रो के ऊपर आते हैं। सेरेब्रो पे आने के बाद यहाँ पे you can, uh, enter up to 10 product identifier for keyword comparison, ठीक है, उनके keywords को कंपेयर, कंपेयर करने के लिए आप यहाँ पे कम से कम जो है वो 10, अ, ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने अभी एक ही करा है, आप यहाँ पे 10 ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम गेट keywords के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। सो हमें क्या होगा, हमें इस जो ये हमारा जो प्रोडक्ट है इसने कौन सा कीवर्ड अपनी लिस्टिंग में इस्तेमाल किए हुए हैं, तो वो सारे keywords निकल के हमारे पास आ जाएंगे, राइट। थोड़ा सा ये लोड होने में टाइम लेता है, इंटरनेट की स्पीड पे भी ये जो है थोड़ा, अ, स्लो तो थोड़ा लेट करता है। यहाँ पे देख लेते हैं जैसे इसके रिज़ल्ट आते हैं, ये सर्च हो रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे देखें प्रोडक्ट शो होने लग गया और यहाँ पे बताने लग गया कि टोटल keywords कितने हैं, 1781 keywords हैं, ठीक है। ये सारे keywords यहाँ पे आने लग गए, इनके सर्च वॉल्यूम आने लग गए। सो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि आपको पता लग जाता है जो आपके कंपेटिटर रैंक हुए हुए हैं, अच्छी सेल्स उठा रहे हैं, वो किन keywords के ऊपर उठा रहे हैं। उसके बाद आपके यहाँ पे फिल्टर आ जाते हैं। अगर आप अगेन नैरो करना चाहते हैं अपने keywords को, फ-, मतलब कि स्पेसिफिक कुछ फिल्टर ढूंढना चाहते हैं, सो आप यहाँ पे वर्ड काउंट का फिल्टर, सर्च टर्म का फिल्टर, आप कहते हैं कि मुझे जो है वो मिनिमम वही कीवर्ड दिखाओ जिसका कम से कम जो है 500 सर्च वॉल्यूम हो, राइट। सो अप्लाई फिल्टर के ऊपर क्लिक करेंगे, सो ये आप ऑब्वियसली देखेंगे यहाँ पे ये कम आ जाएंगे फिल्टर keywords आपके पास। जहाँ पे देखें 1000, अ, से ज़्यादा keywords है, अभी आपके पास 280 कीवर्ड लेफ्ट रह गए हैं। सो इस तरह से जो है वो आप इधर से भी सेरेब्रो से, मैग्नेट से कीवर्ड फाइंड आउट कर सकते हैं, ब्लैक बॉक्स से जो है वो प्रोडक्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। सो एक क्विक वे के अंदर हमने थोड़ा सा इसको ओवरव्यू करा है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर डिटेल में डिस्कस की जा सकती हैं। आई होप कि आप जो एज अ biginner लेवल के ऊपर इसको सर्च कर रहे थे उनकी थोड़ी बहुत हेल्प होगी। अगर हेल्प हुई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Helium 10 को परचेज़ करना चाहते हैं डिस्काउंट के साथ, सो नीचे, अ, यूट्यूब की वीडियो के नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू जाके आप परचेज़ कर सकते हैं। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़।